Hello my friends, welcome to comics my life channel. और आज हम आपके सामने लेके आ रहे हैं शानदार Doga और एंथोनी की टू इन वन कॉमिक विशेषांक Mard aur Murda. चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी औसम कॉमिक्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं Mard aur Murda. ये देख सकते हैं कवर पर Doga और एंथोनी, ये बहुत ही सुपर हिट कॉमिक्स थी उस ज़माने की। आज के टाइम में तो ऐसे मिलते भी नहीं हैं टू इन वन कलेक्शन। Mard aur Murda. जब कोई जुर्म करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसके जुर्मों की सज़ा के रूप में होती है जेल। अंदर जाने के बाद कैदी सज़ा पूरी होने के बाद ही बाहर आते हैं, मगर इनमें से कुछ कैदी ऐसे होते हैं जिन्हें अब कभी बाहर नहीं आना होता है। ऐसे कैदी होते हैं फांसी या उम्र कैद की सज़ा पाए जघन्य अपराधी, जिनके लिए बाहर आने का सिर्फ एक ही तरीका हो सकता है, गैर कानूनी तरीका। वो भी तभी संभव है जबकि पहरेदार हो लापरवाह। और इस तरीके के कानून की भाषा में जेल तोड़कर फरार हो जाना कहते हैं। वाऊ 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 वाऊ। मौत की सज़ा पाए कैदी को कानून का डर तो होता है, मगर किसी की ज़िंदगी को भी नृशंसतापूर्ण तरीके से मौत में बदल देने का का जरा भी नहीं। कचाक आहा, क्योंकि कैदी उस वक्त जानता होता है कि उसकी जरा सी भी लापरवाही दोबारा उसे जेल से भागने का अवसर हरगिज़ नहीं देगी। धम्प। और ऐसा कैदी बचने के लिए कोई भी दुस्साहसपूर्ण हरकत कर सकता है। रोको, आहा। अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए कई ज़िंदगियां ख़त्म कर सकता है। और अब तो फांसी से बचने के लिए आधुनिक चिकित्सा विज्ञान का फ़ायदा उठा सकता है। Doctor Vijay Mehra, M S F S S C S, London. Doctor Mehra, मेरा नाम विडो किलर है। दूसरे शब्दों में तुम मुझे विधवाओं का हत्यारा भी कह सकते हो। मुझे फांसी की सज़ा हो चुकी है। मैं भी तीन खून करके आ रहा हूँ। चौथे की जान इस मुट्ठी में बंद है। जानते हो वह जान किसकी है? तुम्हारे इकलौते दस वर्षीय बेटा अतुल मेहरा की, जिसे मैं जेल से भागने के बाद तुम्हारे घर से अगवा कर चुका हूँ। अब यह मुट्ठी एक ही सूरत में खुल सकती है, जब जबकि तुम मेरे इस चेहरे को एक नया चेहरा दे दो। और मैं जानता हूँ प्लास्टिक सर्जरी तुम्हारे लिए बहुत आसान है। मैं तुम्हें नया चेहरा दूंगा, लेकिन मेरे बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए। डॉक्टर मेहरा के चेहरे के भावों तेज़ी से परिवर्तित होते चले गए। जितनी जल्दी तुम मुझे नया चेहरा दोगे, तुम्हारा बच्चा उतनी जल्दी तुम तक पहुंच जाएगा। मैं अभी से ही तुम्हारी प्लास्टिक सर्जरी शुरू करूंगा। मेरे साथ ऑपरेशन थिएटर चलो, जल्दी। तुम्हारी टांग को सुन्न करके के लिए इंजेक्शन लगाना ज़रूरी होगा, क्योंकि प्लास्टिक सर्जरी के लिए स्किन यहीं से उतारी जाती है। तुम्हें कोई ऐतराज़ नहीं? मगर ध्यान रहे डॉक्टर मेहरा, कोई भी चालाकी तुम्हें तुम्हारे बच्चे से हमेशा के लिए दूर कर देगी। मुझे मालूम है, और वो बात तुम्हें भी नहीं मालूम कि मेरा बेटा पहले ही मुझसे दूर अमेरिका में स्टडी कर रहा है। अधूरी तुम्हारी अधूरी जानकारी का परिणाम यह है बेहोशी का इंजेक्शन। क्या बक रहे हो तुम? ओ, मेरा दिमाग चकरा है, तुमने मुझे बेहोशी का इंजेक्शन दे दिया, धूर्त आदमी। विडो किलर ने झपट कर ऑपरेशन में काम आने वाले चाकू को अपनी बांह से छीन ली। तू मेरी ताकत को जानता नहीं है डॉक्टर। छः साल जेल में रहकर मैंने अपनी अधूरी तांत्रिक साधनाओं को निखार लिया है, जिससे मेरी इच्छा शक्ति भी दृढ़ हो गई है। देख, बेहोशी की दवा नसों में दौड़ने की बजाय मैं खड़ा होकर ये रिवॉल्वर उठा सकता हूँ। मेरे घाव भी पीड़ा मुझे बेहोश होने से रोकेगी। मगर तू अब मेरे हाथों ज़िंदा नहीं बचेगा, डॉक्टर। हाँ। विडो किलर के हाथों डॉक्टर मेहरा ज़्यादा समय तक ज़िंदा बचता नहीं रहता। टनाक समस्या गंभीर थी और बेहद गंभीर। कुत्ते सी वह सूरत जिसकी आँखों से होकर वह दृश्य गुजर रहा था, ये सूरत थी Doga की। Doga जो समस्याओं को हल नहीं करता, बल्कि उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकता है। तेरा जुर्म तो यही साबित हो गया कि तू जेल की वर्दी में है, दूसरा तेरे हाथ में रिवॉल्वर है, तीसरा जिसे तू अपनी गोली का निशाना बनाना चाहता है, उसे मैं जानता हूँ। वो डॉक्टर मेहरा है, प्रख्यात प्लास्टिक सर्जन। धाएँ, तेरे इतने सारे जुर्म और मेरी सिर्फ़ एक गोली तुझे अब ज़िंदा नहीं रहने देगी। ठां, गोली तो विडो किलर को भी चलानी आती है, Doga. Doga की गोली से विडो किलर और विडो किलर की चलाई गोली से Doga दोनों ही बचने के लिए उछले थे। Doga के पास अब भी विडो किलर के पीछे नीचे गुजरती सुपरफास्ट गाड़ी पर गुजरने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं था। और शायद ये बात वह अच्छी तरह से जानता था कि Doga से बचना फ़िलहाल उसके लिए ज़रूरी है। धपड़ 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 धपड़। लेकिन Doga जानता था कि विडो किलर उसका उसके हाथों ख़त्म होना ज़रूरी है। दोनों अपनी अपनी कोशिशों में लगे हुए थे। और Doga पीछे लगा हो तो अपराधी बचने के लिए चाहत में नरक में भी जा सकता है। विडो किलर जहाँ समाया वो जगह थी वह कब्रिस्तान। कब्रिस्तान रूपनगर। इस जगह में फ़िलहाल Doga से बच सकता हूँ, पुलिस से भी, क्योंकि कैदियों वाली वर्दी में मुझे कभी पुलिस के जाल में फंसा सकती है। Doga का दुर्भाग्य विडो किलर अभी भी उसके हाथ नहीं लगा था। लगता है वो भाग निकलने में कामयाब हो गया। मैं भी उसका पीछा करता हुआ रूपनगर आ पहुँचा हूँ, मगर मैं यहाँ उसे ख़त्म किए बिना नहीं जाऊँगा। रूपनगर कब्रिस्तान से शुरू होने वाली खून और टकराव की एक और कहानी। काली रातों में कब्रिस्तान की साए साए, हालाँकि किसी का भी खून सुखा देने के लिए काफ़ी होती है, मगर विडो किलर के चेहरे पर इत्मीनान के भाव थे। Doga चला गया। प्लास्टिक सर्जरी के खतरे को मैं दोबारा बुलाना नहीं चाहूँगा, लेकिन मैं नया चेहरा तो मैं हर सूरत में प्राप्त करना ही है। इसके लिए मुझे वह तरीका प्रयोग में लाना होगा जो मुश्किल तो ज़रूर है, मगर असंभव बिल्कुल नहीं। और इस तरीके के लिए बिल्कुल ठीक जगह खड़ा हूँ, या यूँ कहूँ कि मेरे भाग्य ने मुझे यहाँ भेज दिया है। अब मुझे अपनी तंत्र गणना के लिए सिर्फ बीस घंटों की ज़रूरत है, मगर ज़रूरत तो कहीं किसी और को भी थी। Happy birthday Maria, thank you. मासूम मारिया की मासूम आँखें दरवाजे की ओर लगी थीं और इस बात को महसूस कर चुकी थी जूली, उसकी माँ जूली। मारिया, सभी मेहमान आ चुके हैं, केक काटो। नहीं मम्मी, मुझे इसका इंतज़ार है, वो भी नहीं आए और मैं उनके बिना केक नहीं काटूंगी। लेकिन आखिर वो खास मेहमान कौन है? मम्मी, शायद आप भूल गई हो कि मैं तब तक केक नहीं काटती जब तक पापा नहीं आ जाते। दहल गई जूली ये सुनकर। मारिया के पिता एंथोनी की मौत के बाद भावनाओं का जो तूफान अब थमने लगा था, उसे एकाएक उसकी आँखें भर आईं, फिर मचलने लगा। आज भी ऐसा ही होगा मम्मी, केक तभी कटेगा जब पापा यहाँ होंगे। मारिया, तू ये क्या कह रही है पगली? आप यही कहेंगी ना कि मम्मी पापा नहीं आएँगे, मगर मैं जानती हूँ कि पापा आएँगे। क्रो म्यूज़िक, मैं बुलाऊंगी पापा को। क्लिक, पापा ने एक कैसेट देते हुए कहा था कि जब भी कैसेट बजाऊंगी पापा मेरे पास आएंगे। उफ, ये तो क्रो संगीत है, मनहूस हत्यारा क्रो संगीत, जिसकी स्वर लहरियों के साथ मौत थिरक उठती है। क्रो क्रो संग।
इसे बंद करो संगीत को। क्रो संगीत का एक कैसेट तुम्हारे पास कैसे आया? ऐसे कैसेट तो सभी ने एक वर्ष पूर्व ही नष्ट कर दिए थे। यह सब जानने के लिए पकड़ें क्रो संगीत कॉमिक। क्योंकि जहाँ यह संगीत बजता था वहाँ एक मुर्दा तबाही फैलाने आता था। सॉरी अंकल, आप इसे बंद नहीं कर सकते। संगीत मेरे पापा का है और आज मैं इसे ज़रूर बजाऊंगी। क्रो क्रो संगीत, आज मुर्दा नहीं मुर्दा नहीं आएगा, आज पापा आएंगे। कोई आने की तैयारी में था। कर कोई जाने की, अब हम यहाँ नहीं रुक सकते बच्चों, मैं अपना बर्थडे अपने पापा के साथ सेलिब्रेट करूँगी। मारिया, ये क्या पागलपन है? बंद कर इसे, तेरे पापा कभी नहीं आएंगे। मम्मी, खड़ाक, पापा आएंगे, पापा हम इकट्ठे केक काटेंगे। प्रिंस की कर्कश आवाज़ों से गूंज उठा कब्रिस्तान। काँव काँव करें, फट गई कब्र। हवा के तीव्र झोंकों ने झंझोड़ कर रख दिया था विडो किलर को भी। वो अपनी मंत्र गणना शक्ति समाप्ति हुआ था। वह अचानक तूफानी हवा कहाँ से उठी? ये ज़मीन फटने जैसी आवाज़ कैसी थी? फट गई थी खबर, बाहर आ गया था मुर्गा, मुर्दा। काँव काँव, क्रो संगीत बज रहा है प्रिंस, और मैं जानता हूँ ये कहाँ बज रहा है और क्यों बज रहा है। ओ गॉड। चेहरे बुरी तरह चौंक पड़ा विडो किलर। चेहरे पर उस वक्त बला की चमक थी। नया चेहरा पाने के लिए मैं जिस दूसरे तरीके के लिए तंत्र गणना कर रहा था उसके मुताबिक ये जिस्म तो बिल्कुल सही है। अरे कहाँ गायब हो गया? अब मैं कहाँ ढूंढूंगा उसे? मुझे वो सूरत हर हाल में चाहिए और उसे पाने के लिए मुझे करनी होगी तंत्र साधना, जिसके लिए अब मुझे करनी होगी फिर विधवाओं की हत्याएं। कहाँ जा सकता था उस वक्त मुर्दा? उफ, एंथोनी सिर्फ एक ही जगह पर है। प्रिंस, वह शानदार ड्रेस मैं मारिया को गिफ्ट दूंगा। लेकिन ठिठक गया एंथोनी। नहीं प्रिंस, यह ठीक नहीं होगा। गिफ्ट देने के लिए मुझे ये ड्रेस चोरी करनी पड़ेगी। मेरा तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन मारिया का इल्ज़ाम लग सकता है इस चोरी के माल को रखने का। अपनी ममता को मार दिया मुर्दे ने। जल्दी, काँव काँव। जा प्रिंस, अगर जूली मारिया के आसपास है तो उतनी देर के लिए उधर इधर लेकर जा जितने समय मैं मारिया के साथ बर्थडे के सेलिब्रेट कर सकूँ। प्रिंस समझता था एंथोनी के भावों को। मारिया को मनाने की चेष्टा कर थी। प्रिंस, प्रिंस तू आ गया, पापा कहाँ हैं? प्रिंस दरवाजे की ओर उड़ रहा है, वो मुझे कहीं ले जाना चाहता है, मगर कहाँ? आशंकित थी जूली। हृदय धाड़ धाड़ कर बज रहा था उसका, यह सोचकर कि शायद आज एंथोनी उसके सामने आने ही वाला है। लेकिन एंथोनी वहाँ नहीं, यहाँ आने वाला था। मारिया मैं आ गया तेरे लिए शुभकामनाओं के फूल लेकर। पापा, वहाँ एक विशेष सुगंध फैल गई थी एंथोनी के आने से। कैसी है तू मारिया? मुझे आपकी बहुत याद आती है पापा, आप हमारे साथ क्यों नहीं रहते? क्या कहता है एंथोनी उसे? बच्ची की भावनाओं को तरह तरह की बातों से शांत करता चला था। और वहाँ एक और तब happy birthday to my child, thank you पापा। एंथोनी ने अपनी मारिया को केक खिलाया और उधर प्रिंस एकाएक उड़ता हुआ दूर चला गया। जूली के मस्तक बढ़ चढ़ गए। ओहो, कहीं मुझे मारिया से दूर ले आने की कोई चाल तो नहीं थी? मुझे यहाँ लाकर प्रिंस कहाँ चला गया? उल्टे पाँव वापस भागी जूली, मगर तब तक देर हो चुकी थी। उस विशेष गंध को महसूस कर रही थी वो, जो एंथोनी के आगमन पर महकती थी। मम्मी, आप केक नहीं खाएंगी? और वहाँ रखे फूलों को देखकर फक फक कर रो पड़ी जूली। कैसे मोड़ पर थी उसकी ज़िंदगी, जिसने हमेशा साथ रहने की कस्में खाई थी, आज वो उसके साथ भी कतरा रहा था। क्यों क्यों वह उसके सामने नहीं आता था? एंथोनी जूली के सामने भले ही ना आए, मगर विडो किलर निश्चित रूप से आज किसी विधवा के सामने आने वाला था। क्या आज फिर एक विधवा उसकी खूनी हवस का शिकार होने वाली थी? कौन थी वह भागी? वेनू।
तंत्र साधना के लिए मैंने शुरू किया था विधवाओं की हत्याएँ, मगर जेल से जूने जेल जाने के कारण अधूरी छूट गई मेरी तंत्र साधना। अब उस ज़िंदा लाश को पाने की तंत्र साधना को पूरा करना ज़रूरी हो गया है। मगर उस कदम के वहाँ ठिठक गए, क्योंकि उसी पर डोर बेल बज उठी। कौन होगा इस वक्त? मैजिक आई में आने वाले की सूरत देखकर आश्चर्य से उछल पड़ी वेणु। इतिहास तुम इस वक्त? हाँ वेणु, दरअसल इस वक्त मुझे तुम्हारी लापरवाही तुम्हारे दरवाजे पर लेकर आई है। आने वाले की सूरत देखकर मेहता चौक पड़ा विडो किलर भी। ये तो ये तो उफ। चौक तो वेणु भी गई थी इतिहास की बात सुनकर। क्या मतलब? तुम्हारे दूसरे कमरे की खिड़की खुली है, जहाँ से कोई भी चोर अंदर आ सकता है। मैं गश्त पर था, खिड़की खुली देखी तो चला आया। यह बात मेरे मानने के लिए काफ़ी नहीं है। तुम सच कह रही हो, दरअसल यहाँ से गुजरा था, अचानक तुम्हें देखने के लिए दिल चाहा सो चला आया। देख लिया, अब दर अब चलता हूँ, दरवाज़ा बंद करो। ये दरवाज़ा तो मैं बंद कर लूँगी इतिहास, मगर मेरे दिल के दरवाजे तुम्हारे लिए हर वक्त खुले रहेंगे। अंदर आती चीख उठी वेणु, ये क्या? इस खिड़की को तो इतिहास बंद कर दिया था, ये अपने आप कैसे खुल गई? क्या इस वक्त कोई अंदर था? एक साया सड़क पर दिखाई दिया। कौन था वह? शायद सचमुच कोई चोर था। इतिहास घबरा कर आने से घबरा कर भाग गया और thanks God इतिहास सही वक्त पर पहुँचा। आज हर कोई सही वक्त पर पहुँचने के मूड में था। ची जैसे Doga. जब पाँव के नीचे ज़मीन और सिर के ऊपर आकाश दुश्मन हो जाए तो इंसान कुछ भी करने को तैयार हो जाता है। और वैसी कोशिश मुझे और कानून को धोखा देने के लिए कानून की वर्दी पहनकर तुम भी कर रहे हो विडो किलर। मगर Doga की निगाहों को तू धोखा नहीं दे पाएगा, हत्यारे कमीने, खनाक। क्योंकि Doga ने मुंबई से रूपनगर तक का सफ़र सिर्फ और सिर्फ तुझे लाश में बदलने के लिए किया है। क्या ये वही Doga है जिसकी तलाश आज पूरी मुंबई की पुलिस होने के बाद भी ये पकड़ा नहीं जा सका है? ओफ कड़ाक। आज Doga अपना काम ख़त्म करके वापस मुंबई लौट आएगा। मैं इसके बारे में बहुत कुछ सुन चुका हूँ। कुत्ते सी ये सूरत सिर्फ अपराधियों पर ही गुर्राती है, मगर ये मुझे विडो किलर क्यों समझ रहा है? शायद इसे मुझे लेकर कोई ज़बरदस्त गलतफहमी हो रही है और मुझे उस गलतफहमी को दूर करना होगा। ठहरो Doga, मैं तुम्हें जानता हूँ। जुर्म के खिलाफ अंगारे उड़ाने वाले तुम्हारी आंखें आज कानून की शक्ल नहीं पहचान पा रही हैं। मैं इंस्पेक्टर मुजरिम के मुंह कानून की बोली अच्छी नहीं लगती विडो किलर। तड़ाक धमम। Doga तेरी बातों में हरगिज़ नहीं आएगा। जो गोली मैं तेरे नाम की इस घर में लेके आया हूँ वो मैं तेरे पहले तेरे सीने में हवाले करके ही लौटूंगा। Doga की उंगली कसने लगी थी ट्रिगर पर और गोली चलती तो निश्चित रूप से चकराए हुए दिमाग के साथ ही इंस्पेक्टर इतिहास इस दुनिया से कूच कर जाता, लेकिन इंसाफ की रक्षा के लिए उसका सीना एक तो क्या हज़ार गोलियां भी झेल सकता है, धड़ाक, लेकिन इल्ज़ाम की एक भी गोली इसे घायल नहीं कर सकती।
क्योंकि मैं इसे मैं फ़र्ज़ और कर्तव्य की जीती जागती मिसाल के रूप में जानता हूँ। ओहो, ज़बरदस्त शक्ति का मालिक है ये, मगर ये है कौन? विडो किलर को क्यों बचाना चाहता है? एंथोनी के शक्तिशाली घूंसे कनपटियाँ सनासनी थी Doga की। शायद एंथोनी के वे आखिरी शब्द नहीं सुन पाया था Doga. कड़ाक, जिन्हें वह सुन लेता तो शायद इंस्पेक्टर इतिहास के प्रति उसकी गलतफहमी दूर हो जाती। हत्यारे का साथी तो तू भी है। अब तेरी चीखें दूर दूर तक गूंजेंगी और तेरे जिस्म से उबलता खून चीख चीख कर तुझे समझाएगा कि तू कानून से डरना। क्रंच दूसरे मर्द से। धाएँ, क्योंकि इन दोनों के टकराने का परिणाम निश्चित ही मौत होता है। Doga की आँखों ने देखा वो महान आश्चर्य, क्योंकि गोली उसके जिस्म को चीरती हुई निकल गई थी और वो ऐसे खड़ा था जैसे गोली रेत रेत के ढेर के आर पार निकल गई हो। हा हा हा। हड्डियों तक में सिरन मचा देने वाला अंदाज था एंथोनी का। Doga ने ताबड़तोड़ फायर उस पर झोंक मारे। धाएँ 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 धाएँ, हा हा हा। Doga एक एक फायर के लिए दिल खोलकर हंसता चला गया एंथोनी। स्तब्ध खड़ा Doga, क्लिक क्लिक, ये मरा क्यों नहीं? मुर्दे मरा नहीं करते। तूने दो चीज़ों का नाम तो लिया, मगर तीसरी चीज़ को भूल गया। कानून और मर्द के अलावा तीसरी चीज़ है मुर्दा। धड़ाक, यानी Anthony Anthony गोंजाल्वेज। याद रखना, मुर्दे से भी डरना। भड़ंच, खनाक, क्योंकि मुर्दा आ गया तो मौत पीछे पीछे ज़रूर आएगी। एंथोनी पलटा तो उसके चेहरे पर प्रश्नवाचक भाव थे। इंस्पेक्टर इतिहास कहाँ गया? शायद वो चला गया है। उसे यकीन होगा कि मर्द मुर्द और मुर्दे से नहीं जीत पाएगा। मर्द से मुर्दे की वो टक्कर सचमुच ज़बरदस्त थी। हम क्लिक। इस बार तीसरी चीज़ के बारे में अब तो पता लगाना ही होगा। मर्द और मुर्दा की ये टक्कर फाइनल नहीं थी। फाइनल तो सचमुच कुछ भी नहीं था। मेरे रूपनगर पहुँचने के बाद मेरी किस्मत कुछ ज़्यादा ही मेहरबान हो गई है, क्योंकि यहाँ आकर एक के बाद एक मुझे मेरे मतलब की चीज़ मिलती जा रही है। जैसे पहले वो मुर्दा मिल गया, फिर तू मिल गया इंस्पेक्टर इतिहास। हा मुंबई में कुछ साल पहले एक ज़बरदस्त हत्यारा हुआ करता था, विडो किलर, जो विधवाओं का खून करता था। बीस विधवाओं की हत्या की थी उसने और एक दिन वो पकड़ा गया। जानता है वो हत्यारा मैं ही हूँ, फांसी की सज़ा हुई है मुझे, मगर मैं जेल तोड़कर भाग निकला। अब मुझे जल्दी ही मिल जाएगा नया चेहरा भी। तू कौन है कमीने, मुझे यहाँ क्यों लाया है? मुंबई से Doga मेरा पीछे लग गया है, लगकर यहाँ आया है। वो तुम्हारा दुश्मन बन गया है। यह एक ऐसा ज़बरदस्त रहस्य है इंस्पेक्टर साहब जिसे सिर्फ मैं जानता हूँ। लेकिन अगर तुम Doga के हाथ लग जाते तो मेरा सारा प्लान चौपट हो जाता। इसलिए मैं उस वक्त तुम्हें उड़ा लाया जब तुम पर बेहोशी छा रही थी। मर्द और मुर्दा आपस में गुत्थे हुए कुछ दूर तक चले गए थे। मुझे तुम्हारी दो कारणों से ज़रूरत है इतिहास। पहला कारण तो यही है जिसके कारण Doga तुम्हारा दुश्मन बन गया, वह रहस्य तुम वक्त आने पर ही जान पाओगे। और दूसरा कारण वह मुर्दा है जो तुम्हारी जान Doga से बचाने के लिए ऐन वक्त पर पहुँचा था। उस वक्त उसने तुम्हारे बारे में जो जो बातें कहीं सुनकर मुझे लगा एंथोनी का तुमसे गहरा भावात्मक संबंध है।
तुम जो कुछ भी उसके बारे में जानते हो मुझे फ़ौरन बताओगे इतिहास, अन्यथा मैं इससे भी ज़्यादा खूंखार बन सकता हूँ। याद रखो कि वेणु भी विधवा ही है। हा हा हा। बल्ब की तपिश से तड़प उठा इतिहास। इससे भी ज़्यादा दहल गया विडो किलर के आखिरी शब्द सुनकर जो उसने वेणु के लिए कहे थे। लेकिन प्रत्यक्षतः विडो किलर की तरफ खूंखार स्वर से गरज पड़ा इतिहास। इतिहास के जहन में मेमोरी चैम्बर में जो बातें चली जाती हैं वो इतिहास की प्रॉपर्टी बन जाती हैं। विडो किलर उन्हें सिर्फ वही सुन सकता है जिन्हें इतिहास सुनाना चाहता है, दूसरा कोई भी नहीं। विडो किलर के पास इस मेमोरी चैम्बर की चाबी है इंस्पेक्टर इतिहास। हा हा हा। विडो किलर चाबी लाएगा, जो चाहेगा वो करवाएगा, क्योंकि मुझे एंथोनी चाहिए। इधर रूपनगर पुलिस स्टेशन में। मेरा नाम सूरज है, मुझे इंस्पेक्टर इतिहास से मिलना है। वो इस समय यहाँ नहीं है, मगर तुम्हें उनसे क्या काम है? मैं और इंस्पेक्टर इतिहास एक साथ स्कूल में पढ़ा करते थे। क्या तुम बता सकते हो मुझे कहाँ मिलेंगे? ये तो नहीं बता सकता, मगर उनके घर का पता तो मैं बता सकता हूँ। चलो आज पता चल जाएगा कि इतने सालों बाद भी मैं उसे पहचान पाता हूँ या नहीं। बहुत आसान है सूरज साहब, चेहरे पर फ़र्ज़ और कर्तव्य की शक्ति, गले में स्वास्तिक का निशान, साढ़े पाँच फुट का कद, जो आदमी पुलिस इंस्पेक्टर की वर्दी में देखो समझना वही इंस्पेक्टर इतिहास है। मैंने साहब का पता इस कागज़ पर लिख दिया है। Thank you हवलदार साहब। तभी इसी शाम खट खट ठहरो आती हूँ। प्रिंस तू ये बॉल उठाकर ला सकता है। कहाँ दरवाज़ा खुलते ही चौंक पड़ी जूली। अरे इंस्पेक्टर इतिहास, आप आइए, भीतर आइए ना। मगर इंस्पेक्टर इतिहास अंदर नहीं आया। जैसे मौत की तरह झपट पड़ा हुआ जूली पर। तुझे ले जाने के लिए आया हूँ जूली। आहा मम्मी आ क्राम। प्रिंस कर कर्कश स्वर में चीखता हुआ दरवाजे की तरफ झपटा, लेकिन ऐन वक्त पर दरवाज़ा भड़ाक से बंद हो गया। फड़ फड़ फड़। प्रिंस कमरे से बाहर निकलने की दूसरे रास्ते पर बढ़ा, मगर खिड़की पर लगा शीशा उस रास्ते में दीवार बना था। ठहर प्रिंस ठहर, मैं खिड़की खोलती हूँ। काँव तड़ाक। खिड़की के रास्ते बाहर आने में अधिक समय लगा। काँव काँव। इतिहास अंकल मम्मी को जीप में ले गए हैं। प्रिंस तू उनका पीछा कर, मैं पापा को बुलाने जाती हूँ। जल्दी मारिया जहाँ पहुँची वहाँ जहाँ एक कब्र में सोया पड़ा था मुर्दा। मारिया की चीखों ने झकझोर कर दिया वातावरण को। जलजला सा मच गया उस कब्र पर जो एंथोनी की थी। मम्मी को बचाइए पापा, मम्मी की जान खतरे में है। घबरा मत मारिया, घबरा मत, ऐसा नहीं होने देगा एंथोनी। इस रहस्य को जानना होगा मुझे कि इतिहास जूली का दुश्मन कैसे बन गया। कड़ कड़ाक। वहाँ पहुँचा प्रिंस। मुझे वहाँ ले चल प्रिंस, जल्दी कर। मारिया को देखते देखते प्रिंस एंथोनी व प्रिंस कब्रिस्तान की चार दीवारी को पार करते चले गए। और इधर Doga को भी उस वक्त की तलाश थी इंस्पेक्टर इतिहास की। सिर्फ इतिहास ही मुझे बता सकता है विडो किलर तक पहुंचने का रास्ता और मुर्दे का रहस्य। मुझे उसे खोजना ही होगा। पापा पापा। ठहरो, तुम ऐसे कहाँ भागी जा रही हो? डरो नहीं, मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। मेरी मम्मी की जान खतरे में है, उन्हें इतिहास अंकल जीप में पता नहीं कहाँ ले गए हैं। वो देखो, पापा और प्रिंस उन्हें बचाने जा रहे हैं। ओह एंथोनी, गुरुर भौं भौं, मेरे कुत्ता में तूने उन्हें देख लिया, उनका पीछा करो, मुझे बताओ वो कहाँ गए हैं, जल्दी जा। वुफ वुफ। इधर इंस्पेक्टर इतिहास किसी किस्म की जल्दी में नहीं था। आहा, आ गई तुम होश में जूली। जूली की भ्रकटियों में एकाएक तनाव उत्पन्न हो गया। इतिहास, मैं तुम्हें एक शरीफ इंसान समझकर तुम्हारी इज्जत करती थी, मगर आज तुमने कैसी जलील हरकत की है। और आहा, यह मुझे क्या हो रहा है? मेरे बदन पर जैसे सैकड़ों कांटे चुभ रहे हैं। हाँ, ये कांटे उन वस्त्रों के हैं जूली, जो धीरे धीरे तुम्हारे जिस्म में पैवस्त होते चले जा रहे हैं। तुम इस समय जिस स्थान पर पड़ी हो वह अभिमंत्रित है। अभी कुछ ही देर बाद तुम्हारी सारी खाल भी तुम्हारी हड्डियों से चिपकना शुरू हो जाएगी। तुम्हें तकलीफ तब ज़्यादा होगी जूली। नहीं, यहाँ ये अचानक तुम्हें क्या हो गया इतिहास? जूली की आंखों के आगे अंधेरा छा रहा था और होश खोरी थी वो अपने। जान सभी को प्यारी थी जूली, मुझे भी अपनी जान बचाने के लिए ज़रूरत है एंथोनी की। वो तभी कब्र से बाहर आता है जब जुल्म हो, और अगर जुल्म तुम पर हो तो उसे आना ही पड़ेगा। थवा मैं आ गया हूँ इंस्पेक्टर इतिहास। और तुम्हें मालूम है जब जुल्म होता है तो कब्र फटती है, एंथोनी बाहर आता है तो किसी की कब्र में कब्र में जाना होता है किसी को। आज तेरी बारी है क्योंकि आज जुल्म तूने किया है। न जाने कैसी शैतानी शक्ति भर गई थी इंस्पेक्टर इतिहास के जिसमें। उसी पल एंथोनी ऐसे उछला जैसे तेज वोल्ट की बिजली उसके शरीर में प्रवाहित हो गया। स्वच्छ। उस वक्त बल्बों से चमक दहक उठी इतिहास की आंखों में। इतिहास में ये शक्ति कहाँ से आई? धम धम धड़ाक। जवाब एंथोनी को पाना था, उससे पहले उसे बचाना था जूली को, क्योंकि मुझे ख़त्म करने से पहले जूली को बचा एंथोनी, क्योंकि अब उसकी खाल भी तेज़ी से उसकी हड्डियों में जब्त होती चली जा रही है। अब ये बिल्कुल सच था। एक भयानक अंत के लिए तू तैयार रहना इतिहास। तेरे जिस्म की एक खाल को एंथोनी नीचे फेंक नोच कर फेंक देगा। एंथोनी जूली तक तो पहुंचा, मगर उसी पल जूली उसे भयानक भूल का एहसास हो, ये क्या मेरे शरीर के अंदर उथल पुथल सी होनी शुरू हो गई है। हाँ हाँ, मछली को चारा डालो तो फंसती है एंथोनी। फिर मैंने तो जूली के नाम के जिस चारे का इस्तेमाल किया था उसके बाद तो तुझे मेरे जाल में फंसना ही था एंथोनी। मेरे मंत्र कौन मैंने ही तेरे लिए बनाया। इस अभिमंत्रित मंत्र कोण में अब तेरी आत्मा तो तेरे जिस्म से अलग हो जाएगी एंथोनी। ये उथल पुथल मेरी आत्मा के कारण मच रही है। मेरी आत्मा सचमुच मेरा जिस्म छोड़ रही है। मैं मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि चाह कर भी अपने जिस्म से कोई भी हरकत नहीं दे पा रहा हूँ। तो क्या आज एंथोनी की मौत हो जाएगी? नहीं, शायद प्रिंस कुछ कर सके। काँव काँव प्रिंस। एंथोनी की आवाज़ का सम्मोहन जैसे प्रिंस के मस्तिष्क तक में उतरता चला गया। सुर्ख आंखें सुर्ख होठी, कर्कश स्वर और कर्कश आ गया। हा हा हा, काँव काँव काँव, खड़ा खड़ा। विधवा भी नहीं बचेगी और आज विधवा का मुर्दा पति भी नहीं बचेगा। उफ, आहा नहीं। एंथोनी से मेरा मानसिक संपर्क टूट गया है। क्रिया। कई आत्माएं के एक साथ चीख उठने की आवाज़ जैसे एंथोनी के कंठ से निकलकर वातावरण को थरथराती चली गई। एक जबरदस्त झटके के फलस्वरूप वह मंत्र कोण की सीमा से बाहर जा गिरा। थबा Murda मरा नहीं कर। प्रलयंकारी निगाहें अब इतिहास की रोटी। Murda मरा नहीं करता इतिहास। मुर्दे का नाम यह तूफान तब आता है जब जिंदगी नाम की इमारतें धराशायी हो जाती हैं। तंत्र जाल टूट गया। फिलहाल मुझे यहाँ से भागना होगा। उफ, घटाक। ओ घबरा गया। मेरे जिस्म को मेरी हड्डियों में पैवस्त नहीं कर सक पाएगा इतिहास। धड़ा टणाक। उसके लिए मैं आ गया हूँ एंथोनी। छनाक। मगर आने वाला वह अकेला नहीं था। वुफ वुफ गुर्र। उफ, ये खूंखार कुत्ते कहाँ से आ रहे हैं? इन्होंने मेरा रास्ता रोक लिया है। कैसा अजीब संयोग है ना एंथोनी। पिछली दफ़ा मैं इतिहास का दुश्मन बना हुआ था, तू उसे बचाना चाहता था, जबकि अब तू उसकी जान का दुश्मन बना हुआ है। धड़ाक।
तो उसे बचाने आया है Doga, क्योंकि मुझे इस समय उसकी ज़रूरत है। पर यह अभी तक समझ नहीं आया कि तुम आखिर हो कौन? प्रिंस। एंथोनी ने पुकारा प्रिंस का नाम इसी पर लहराया। प्रिंस काम, ओहो। और बला की फुर्ती से उछला एंथोनी, ठड़। मेरा नाम एंथोनी है, एंथोनी गुंजाल्वेज। पिछली दफ़ा इतिहास मेरी निगाहों में कानून का एक रूप था, जिसको मैं मौत से बचाना चाहता था, मगर आज यह जुल्म का चाबुक है जिसे मैं तोड़ना चाहता हूँ। इसने मेरी बेटी को उसकी माँ से जुदा करने का अपराध किया है। तड़ाक। ओह, तो वो औरत तेरी पत्नी थी। बहुत खतरनाक है तू, क्योंकि अभी तक तू उन रिश्तों को ज़िंदा रखे हुए है जो तेरी मौत के साथ ही टूट जाने चाहिए थे। धाड़, तेरी रूह इन रिश्तों से आज तक अपना नाता नहीं तोड़ सकी। यही कारण है कि तेरी आत्मा आज भी अतृप्त है। और अभी तो आज तू भी तू ज़िंदा है। जब तक तू ज़िंदा है, अपनी पत्नी, अपनी बच्ची पर उस वक्त मौत का साया मंडराता रहेगा। वो ज़िंदा रहेंगे, मगर तेरे वजूद की मौजूदगी के कारण दोबारा सांसारिक बंधनों में नहीं बंध पाएँगे। तेरी पत्नी चाहेगी भी तो तेरी बेटी को दूसरे बाप का साया भी न दे पाएगी। यूँ ही अकेले रह जाएँगे, जालिम दुनिया से जूझते रहेंगे वो। और यही सोचकर मैं ये गन अपने साथ लाया हूँ, क्योंकि तेरा वजूद तेरे इस मुर्दा जिस्म के कारण है। जब यही नहीं रहेगा तो एंथोनी की मौत हो जाएगी और तेरी रूह भी वहाँ पहुँच जाएगी जहाँ जिस्म की मौत के बाद रूह को पहुँचना होता है। वाम। गोलियाँ तेरे इस जिस्म को ख़त्म नहीं कर पाई, मगर गोले तेरे इस जिस्म को चीथड़े उड़ा देंगे। बूम। ताबड़तोड़ फायरिंग में इस बार एंथोनी जिस्म मौत निश्चित थी। स्वश। Doga की आँखों ने देखा एक और आश्चर्य। ओहो, गोला तो निशाने पर था, मगर एंथोनी अचानक कहाँ गायब हो गया? रोम। पलक झपकने के साथ ही टेलीपोर्ट हो गया था एंथोनी। जहाँ तक उसकी आँखें देख सकती थी वहाँ तक एंथोनी टेलीपोर्ट हो सकता था। और फिर ठीक Doga के सामने प्रकट हुआ। Doga सिर्फ एक फुट दूर, प्रलयंकारी भाव चेहरे पर लिए, तूफान मुट्ठी में लिए। तुम, ओहो, धम्म। Doga की कलाइयों को एंथोनी ने अपनी ठंडी आग से जकड़ लिया। इसकी पकड़ ढीली पकड़ वाली जगह पर मुझे बुरी तरह जलन होने लगी है। क्या कर रहा है ये? ओहो, मेरी गन छूट गई। खूंखार रूप से Doga के सामने था एंथोनी। धाड़। ये मेरी ठंडी आग की तपिश थी Doga, जलती नहीं, जलाती है, तड़पाती है, जिससे इंसान मरता नहीं है बल्कि छटपटाता है, जैसे दिल को किसी ने मुट्ठी में भींच लिया हो। इस ठंडी आग की प्रेत शक्ति में से एक ढंग से निपट पाऊँगा। तड़प उतारा Doga, लेकिन होठ कसकर भींच लिए थे उसने, ताकि कराह तक को बाहर निकलने का रास्ता न मिल सके। सुना है आज भूत प्रेत व आत्माएँ पानी व आग से डरते हैं। अगर ये तरकीब कामयाब ना हुई तो फिर मेरे पास इसकी शक्ति से निपटने का कोई रास्ता नहीं है। उफ, यह क्या पानी? ओहो, स्प्रिंक।
पानी, पानी सचमुच उसकी कमज़ोरी था। बुरी तरह तड़प उठा था वो पानी में। काँव काँव, मैं इसकी ठंडी आग के फंदे से छूट गया हूँ। उधर आकाश में गूंज उठा चिड़ियों का कलक भी, जो कि संकेत था सूर्योदय का। अब हर हाल में लौटना था एंथोनी को। ओह, अचानक कहाँ चला गया? एंथोनी ने एक बार फिर मेरी जंग अधूरी छूट गई है, लेकिन मैं असफल नहीं हुआ। इतिहास मेरे कब्जे में है। उसी पर वहाँ गूंजने लगे पुलिस जीप के सायरन। इधर फ़िलहाल इतिहास Doga के कब्जे में था। इंस्पेक्टर इतिहास, पहली बार मुलाकात में तुम्हें विधवाओं का एक खूंखार हत्यारा विडो किलर समझ बैठा था, उस जिसकी शक्ल हूबहू तुमसे मिलती है, मगर मैंने पता किया है कि तुम्हारी वास्तविकता मेरे सामने आ गई। ओह विडो किलर, मैं तुमसे ये जानना चाहता हूँ, क्या तुम्हारा भी कोई जुड़वा भाई है, और अगर है तो मुझे इस वक्त कहाँ मिलेगा? मैं तुम्हें वहीं पर लेकर चल रहा हूँ, क्योंकि उसकी हकीकत जानने के बाद अब मैं उसे कानून के हवाले करूँगा। मेरा ये भाई बचपन से ही बुरी आदतों में पड़ गया था, इसलिए माँ मुझे लेकर मुंबई से रूपनगर आ गई थी, ताकि कम से कम मुझे उससे दूर रख सके। कल जब मुझे पता चला कि मैंने उसे अपने घर के तहखाने में बंद कर दिया है, तब तक मैंने फैसला नहीं कर पाया कि उसका क्या करूँ। मकान का नंबर वही है जो मुझे उस हवलदार ने मुझे दिया था। वो रहा। अब ये मेरे हाथों से नहीं बचेगा। Doga तेज़ी से सीढ़ियों से उतरता चला गया। आहा, होश में आजा हत्यारे, क्योंकि तुझे अपनी मौत का मंजर खुद देखना है। इतिहास की आँखें खुली और फटी की फटी आँखों से उस वक्त झाँक रहा था गहरा आश्चर्य। Doga, तुम यहाँ कैसे? क्या तुम्हें भी विडो किलर यहाँ लेकर आया? मुझे यहाँ इंस्पेक्टर इतिहास लेकर आया। उसके हमशक्ल होने का फ़ायदा उठाकर अब तू मुझे और बेवकूफ़ नहीं बना सकता विडो किलर। एक बार फिर तुम धोखा खा चुके हो Doga. दरअसल तुम्हें यहाँ लाने वाला विडो किलर ही है, जिसे एंथोनी की लाश चाहिए और वह उसकी अपनी आत्मा प्रवेश करा के हमेशा के लिए कानून की आँखों से दूर रह सके। जिस समय एंथोनी से लड़ रहे थे उस वक्त वह मुझे यहाँ लाया था और यहाँ आकर उसने मुझे सम्मोहित कर दिया और खुद इतिहास बन बैठा। हाँ, अब कोई नहीं पहचान पाएगा कि मैं विडो किलर हूँ या इंस्पेक्टर इतिहास। अब एंथोनी का जिस्म भी इसी रूप में हासिल करूँगा, क्योंकि इंस्पेक्टर इतिहास के रूप में ही मैं रहा तो ज़्यादा समय तक कानून और Doga को धोखा नहीं दे पाऊँगा। Doga के मस्तिष्क में फुलझड़ियाँ छूटने लगी। ओह, कहीं यही तो वजह नहीं थी जिसके कारण कल एंथोनी जिस इतिहास को बचाना चाहता था, आज वही उसका दुश्मन बन गया। एंथोनी को वहाँ बुलाने के लिए विडो किलर इतिहास के रूप में जूली को वहाँ लाया होगा। ओह, मगर वह मुझे यहाँ ले यहाँ लेकर क्यों, यहाँ लेकर गया कहाँ? सहसा ही चीख पड़ा। धुआँ ऊपर शायद आग लगी है। यह आग विडो किलर नहीं लगाई होगी। वो तुम्हें और मुझे एक साथ मरने के लिए अंदर बंद कर दिया है। पूरी बिल्डिंग में ज़बरदस्त आग लग चुकी थी। आग, आग, धुएँ से भर गया तहखाना। सबसे पहले तुम्हारी जंजीरें तोड़ना ज़रूरी है। धाएँ धाएँ, और उसके बाद तहखाने के इस दरवाजे को। भरुम। बाहर चारों तरफ आग लगी है। जितनी आग इस सीने में हर वक्त लगी रहती है उससे कम है। जिस जीप में हम यहाँ आए थे उसमें जूली भी थी। विडो किलर जूली को भी साथ ले गया। शायद वो अपनी शैतानी मंत्र शक्तियों को फिर सक्रिय करने की कोशिश करेगा। ओहो, वो कहाँ गया होगा? अब उसका पता कैसे लाएँगे? एक रास्ता है, मैं तुम्हें वहीं पर लेकर चलता हूँ। जल्दी, इतिहास क्या हुआ? तुम्हें ये क्या हालत बना रखी है और ये कौन है? सब कुछ बताता हूँ। इतिहास से सब कुछ बताता चला गया। ये सुनने के बाद वेणु का मस्तिष्क साँसा कर उठा। ओह गॉड, इसका मतलब इस वक्त वहाँ कोई चोर नहीं बल्कि विडो किलर था, जो तुम्हें अपना हमशक्ल पाकर उस वक्त वहाँ चला आया था। हाँ, वरना शायद आज तुम मुझे ज़िंदा नहीं मिलती, क्योंकि उस वक्त उसको मेरा पीछा करता तुम्हारी हत्या करने से ज़्यादा ज़रूरी लगा। अब वह बच नहीं पाएगा। विडो किलर अपनी तंत्र किरणों से एंथोनी को कॉन्टैक्ट करने की चेष्टा करेगा। मैं अपनी जासूसी तंत्रों किरणों का जाल एंथोनी की कब्र के आसपास फैलाती हूँ, जिससे वह जब भी ऐसी हरकत करेगा हम अपनी तंत्र किरणों का पीछा करते हुए विडो किलर तक पहुँच सकेंगे। वेणु की गुप्त जासूस किरणों के जाल ने एंथोनी को कब्र को घेर लिया। सूर्यास्त की सुर्ख किरणों के लुप्त होते ही चीख पड़ी वेणु। विडो किलर की तंत्र किरणें एंथोनी की कब्र से कांटेक्ट कर रही हैं। कब्र सचमुच फट चुकी थी। एंथोनी की आत्मा कब्र से प्रवेश कर रही थी। कर और जिस्म के बाद मुर्दे को तत्काल ही कब्र से बाहर आना था। लेकिन आज मुर्दा कब्र से बाहर आकर आज़ाद नहीं था। ओहो, कब्र से बाहर आते ही मुझे अज्ञात प्रेत शक्तियों ने जकड़ लिया है। मैं अपनी इच्छा से भी पलक झपकनी चबा पा रहा हूँ। अज्ञात प्रेत शक्ति की जंजीर मुझे बांधे न जाने कहाँ ले जा रही है। जल्दी ही। ओह, ये हरकत इतिहास की है। इतिहास के बाद मुझे बांधने की शक्ति कहाँ से आई? नहीं, ये इतिहास नहीं हो सकता, ये कोई बहरूपिया है। गला फाड़कर शैतानी हँसी में हंसा वह इतिहास और विडो किलर। आखिर मैं तुझे पकड़ लिया एंथोनी। अब सोल ट्रांसफॉर्मेशन यानी मेरी और तुम्हारी आत्माओं की अदला बदली का ये दृश्य तुम भी देखोगे और मैं भी। इसके बाद फांसी की सज़ा पाया बीस विधवाओं का यह हत्यारा विडो किलर पालेगा एक नया चेहरा एंथोनी के चेहरे के रूप में। मगर चूँकि तुम्हारी आत्मा मेरा जिस्म ग्रहण नहीं करेगी, इसलिए विडो किलर दुनिया की निगाहों में मृत साबित हो जाएगा। यानी बाजी हर जगह हर तरह से मेरे हाथ में होगी। हाँ हाँ, सोल ट्रांसफॉर्मेशन तुरंत एक के बाद मुझे देनी होगी एक विधवा की बलि, जिसका प्रबंध जूली के रूप में पहले कर चुका हूँ। आत्माओं की अदला बदली शुरू हो चुकी है एंथोनी। कर्रा, नहीं, ये नहीं होना चाहिए। ओफ, कर्कश स्वर में चीखता प्रिंस आगे बढ़ा। कहाँ हो? तेरा इंतजाम भी मैंने कर रखा है शैतान कोए। उसी पर वहाँ पहुँचा एक ज़बरदस्त झटके से साकारुकी का Doga इंस्पेक्टर इतिहास और वेणु बाहर निकले। ओह नो, विडो किलर एंथोनी के जिस्म में उसकी आत्मा खींचने का प्रयास कर रहा है। उसके साथ ही वो अपनी आत्मा को एंथोनी के जिस्म में प्रवेश कराने की चेष्टा कर रहा है, क्योंकि मेरी आंखें दोनों के बीच बना ट्रांसफॉर्मेशन पुल देख रही हैं। उस पुल को तोड़ना होगा वरना गजब हो जाएगा। शायद जितनी देर में हम ऊपर पहुंचेंगे विडो किलर अपने प्रयास में सफल हो चुका होगा। इसलिए अब मुझे बाहर निकलना होगा, स, निकालना ही होगा सजा को। आहा, वेणु अपनी इच्छा से अपनी आत्मा को अपने शरीर से बाहर निकाल के मनचाहा काम करा सकती है और फिर वो सजा बन जाती है। स्वच्छ जो तोड़ सके इस पुल को जो एंथोनी और विडो किलर के बीच बना है। इसी के साथ बौखला गया विडो किलर। फुश, और यह क्या, पुल किसने तोड़ दिया? मैंने। अब मुझे सजा कहते हैं हत्यारे। धड़ाक, ओह ये तो एक आत्मा है। सजा उधर तेजी से सीढ़ियाँ चढ़कर आ रहे थे Doga और इतिहास। अचानक सामने सीढ़ियाँ भड़बड़ा कर उठी। ओह, ये सीढ़ियाँ अपने आप कैसे टूट गईं? यहाँ तंत्र मंत्र का तूफान मचा हुआ है। Doga, ये अपने आप नहीं टूटी हैं। धड़धड़ाक। इन्हें प्रेत शक्ति से तोड़ा होगा विडो किलर ने, ताकि हम ऊपर ना पहुँच सकें। अरे वेनु कहाँ रह गई? ऊपर जंग जारी थी। तुझे भी सजा दूंगा, बांध दूंगा सजा। ओह नहीं, इसी खोपड़ी में शक्ति बंधी है। मैं किसी तरह का टूट जाए तो मैं आज़ाद हो सकता हूँ। कैसे ऊपर पहुँचा जाए ये प्रश्न इतिहास के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, मगर Doga के लिए नहीं, क्योंकि वो समस्याओं को हल नहीं करता था बल्कि उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकता था। अगर मैं ऐसी पूरी निर्माणाधीन बिल्डिंग को ही ध्वस्त कर दूं तो उसमें दबकर विडो किलर मारा जाएगा। इतिहास को इमारत से बाहर ले गया Doga. उफ, वेनु वहाँ बेहोश पड़ी है, मुझे इसे वहाँ से हटाना होगा। किंतु Doga के सामने इस समय पहले अहम प्रश्न इस इमारत को उड़ाने का ही था। Doga ने देर नहीं की। तर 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 धड़ाक। जबरदस्त झटके ने विडो किलर के साथ हाथ से छुट गई खोपड़ी। ओह नहीं! सराट खड़ाक तड़ाक। उसी वक्त जैसे किसी अंधे कुएं से बाहर निकला Anthony. ओह, मुझ पर से तंत्र शक्ति का प्रभाव खत्म हो गया। भाग कर सजा ही मुक्त हो गई उन कैद किरणों से। जूली की जान खतरे में है, क्योंकि बिल्डिंग टूट कर गिरी तो वो जिंदा नहीं बचेगी। कड़ बिल्डिंग ध्वस्त होकर गिर रही थी। नहीं उफ, ये बिल्डिंग तो ध्वस्त हो रही है। मेरी सारी मेहनत एक बार फिर पानी फिर गया। जूली के लिए तड़प उठा Anthony. मैं खुद तो यहाँ से टेलीपोर्ट होकर बच जाऊंगा, मगर मैं जूली को नहीं बचा पाऊंगा। बिल्डिंग के धराशायी होने से पहले मैंने बारूद के कई धमाके सुने थे। जूली का हत्यारा वही है जिसने इमारत को धराशायी किया है। मलबे का ढेर बन गई इमारत में विडो किलर की चीख कब गूंजी इसका किसी को पता नहीं चला। खत्म हो गया विडो किलर का किस्सा। बूम। इधर इतिहास वेनु की लाश देखकर पागल सा हो चला गया। वेनु क्या हुआ तुम्हें? वेनु होश में आओ। वेनु सचमुच होश में आ गई वेनु। इतिहास उफ, अचानक क्या हो गया था मुझे? तुम ठीक तो हो ना वेनु? बिल्कुल ठीक, मगर Doga कहाँ है? ओह, अभी तो यहीं था, इमारत ध्वस्त करने के बाद कहाँ गया? शायद अपनी समझ से काम खत्म करके समझ कर चला गया, क्योंकि विडो किलर निश्चित रूप से बचा नहीं होगा। जिसको बचना था भगवान ने उसको बचा लिया। वो देखो इतिहास, एक खरोच तक नहीं आया उसके शरीर पे। ओ जूली, यह जिंदा है, हैरानी है, ये कैसे हो गया? कैसे हो गया ये सोचने में समय मत गवाओ। सुबह हो रही तान हो रही है तांत्रिक प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद एक कोमा में चली गई। इसे तुरंत अस्पताल ले जाना होगा। मैंने ठीक वक्त पर मैंने जूली को थाम लिया, अन्यथा वो भी एक मलबे का हिस्सा बन जाती। इतिहास वेनु और जूली को लेकर कार तेजी से रूपनगर हॉस्पिटल की ओर दौड़ पड़ी। इधर उस वक्त तो बेहद शांत नजर आ रही थी वह कब्र, मगर ये शांति ठीक वैसी थी जैसे ज्वालामुखी के फटने से होती है। समाप्त। तो दोस्तों ये Mard aur Murda comics यहीं समाप्त होती है। हम मिलेंगे, क्या वाकई मर गया है विडो किलर? क्या होगा आगे? मिलेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट Doga Anthony की two in one next comics ठंडी आग में। तो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ऑसम कॉमिक्स के लिए। देखते रहिए comics my life channel.